Hello students, 11th class के बच्चों के लिए नया chapter start होने वाला है, वो है प्राइक्ता और प्राइक्ता आपको पता है कि 9th, 10th, 11th, 12th सारे ही क्लासस में काम आती है, बहुत important chapter है 9th और 10th क्लास में अगर आपने प्राइक्ता ढंग से नहीं पड़ी है, तो फिर 11th में थोड़ी सी मुश्किल होने वाली है आप लोगो को इसलिए chapter start करने से पहले, मैं चाह रहा हूँ कि आज आप लोग केवल revision कर लो 10th क्लास में जो अपने प्राइक्ता पड़ी थी उसका, 10th क्लास की प्राइक्ता का वन शॉट भी आप देख लोगे न, तो काफी अद तक प्राइक्ता का revision हो जाएगा और कुछ extra करने की ज़ुरत नहीं पड़ेगी, पूरा देख लो तो बहुत अच्छा, मतलब पूरा 10th क्लास का जितना भी था प्राइक्ता, पूरा देख लो तो बहुत ही अच्छा, नहीं तो वन शॉट भी अगर आप देख लेते हो तो बहुत है, तो आज इस वीडियो क दिस्क्रिप्शन के नीचे मैं वन शॉट का लिंक डाल रहा हूँ, यहां से आप क्लिक करके उसको जरूर देख लो पूरा का पूरा इक बार, फिर हम लोग 11th की प्राइक्ता शुरू करेंगे, तो आप लोगो को सारा समझ मा जाएगा, उससे पहले करेंगे तो फिर मजा ही बनाया है वो, उससे रिवाइस कर लो, फिर अपन कल से, मतलब सेटेड़े से नए चेप्टर स्टाट करेंगे, प्राइक्ता बहुत इंट्रेस्टिंग, बहुत कमाल का चेप्टर है, और 11th में नंग से पढ़ोगे, तो 12th में as it is काम आएगा, पूरा पूरा चेप्टर ठीक है, तो रिविजन जरूर कर लेना, चलिए, बाबाई, सी यू, थैंक्यू, आल बेस्ट